कलास को शुरुवात करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा मैथ का और मैथ के अंदर हम सीखेंगे सिंप्लिफ केशन वाले सवाल तो चलिए बढ़ते हैं तो सभी बच्चों को गुड आप्टरनून शुरुआत करते हैं कलास की सिंप्लिफकेशन वाले सवाल और ये जो सवाल करेंगे इससे पहले मैं आपको कुछ रूल कलियर करवाऊंगा क्योंकि हमारा काम है कि कोश्चन की जड़ तक जाना उसके कॉंसेप्ट तक जाना तो सबसे पहले रूल जानना जरूरी है रूल के बीना हम कुछ नहीं कर पाएंगे तो सबसे जरूरी है रूल रूल के अंदर सीखिएगा आपने सुना होगा इस ब्रैक्ट के बारे में यह ब्रैक्टें लिख राऊंग इन ब्रैक्टों के बारे में आपने सुना होगा सबसे पहले ये है जिसको हम कहते है स्केर बरैक्ट आपको पता होना चाहिए ये पहले नमबर पर है इसको हम स्केर बरैक्ट कहते हैं दूसरे नमबर पर है इसको हम राउंड बरैक्ट बोल देते हैं और तीसरे नमबर पर है जिसको हम कहते हैं करली बरैक्ट तो पहले तो इन के बाद में स्केर ब्रैक्ट तो तीनों का पता चला उसके बाद जानिएगा अगला step क्या है आपको पता होना चाहिए यह BODMAS यह क्या चीज होती है BODMAS किसे बोला जाता है सभी बच्चे द्यान देगना आपने बोर्ड मास का सुना होगा बोर्ड मास के बारे में यानि B से बरैक्ट और बरैक्ट मैंने अभी आपको बता दी कौन-कौन सी आपकी round बरैक्ट हो गई curly बरैक्ट हो गई और उसके बाद में square बरैक्ट उसके बाद O का मीन हमारा जिसको का के और की कह सकते हो दी का मीन डिवाइड और M का मीन multiply A का मीन add और S का मीन subtract यानि ये बोर्ड मास हमें क्या सिखाता है की इनको जब आपको देखिए इस कोशन में नजर मारिए आपको प्लस का साइन भी दिख रहा है माइनस का भी दिख रहा है उसके बाद में आपको राउंड ब्रैक्ट भी दिख रही है करली ब्रैक्ट भी दिख रही है तो बोडमास हमें ये सिखाता है कि नंबर वाई जिनको खतम करते चाओ सब प्रेक्टिकल सीखेंगे तो मैंने आपको बोड़ मास का मीनिंग बताया है कि board mass क्या होता है B किसे कहते है O, D, M, A, S ये क्या चीज़े होती है सबसे पहला number bracket का आता है उसके बाद का के की को किया जाता है फिर divide का फिर multiply का ऐसे इनका number लगाया जाता है तो बढ़ते हैं question की ओद अच्छा question है पहला ही question तो चलिए शुरुवात करते हैं इस question की क्या दिया गया पढ़िए सभी बच्चे 3 पलस curly bracket दी है सबसे पहले तो आप क्या करोगे 3 पलस इन round bracket को खतम करो 8 में 5 गए 3 ये लो round bracket को मैंने खतम कर दिया पलस 4 में 2 गए 2 ये लो ये भी round bracket को खतम कर दिया पलस इस round bracket को खतम करो इधर देखो 2 पलस 8 बटे 13 है LCM लेके soul out कर लो ये आपका आ जाएगा 26 पलस 8 तो कितना आ गया ये आपका 4 बटे 13 यहाँ पर क्या लिख दोगे 34 बाई 13 ये लो अब आपका round bracket आपको दिखनी बंद हो गई है तो अभी board mask के अंदर bracket को ही soul out कर रहे है सबसे पहले हमने round bracket के अंदर जो भी दिया जाता है उसको soul out कर दिया यहाँ पर 8 में से 5 गए 3 4 में 2 गए 2 और 2 इनको जोड दिया अब देखिए अगला number आएगा curly bracket का तो curly bracket को कैसे soul करेंगे इसको हटाएंगे इसको हटाने के लिए अंदर वालों को जोड दो क्या आगया 3 और 2 पांच और पलस में चोंती बटे 13 अब इन तीनों को आपने जोडना है तो आपका answer मिल जाएगा पहले तो इनको जोडो 5 और 3 कितना हो गया 8 8 में से चोंती बटे 13 जोड दोगे तो आपको आपका answer मिल जाएगा तो आपने करना क्या है इसको soul out कर लेना है और आपने वहां से answer आपको मिल जाएगा तो सभी बच्चे जानती होंगे 13 आठे कितना होता है 104 LCM लोगे प्लस चोंती बटे 13 है 104 और चोंती को जोडोगे 130 बटे 13 तो आपका आजाएगा 10 सही 8 बटे 13 10 सही 130 को 13 से भाग दोगे बता देता हूं 133 को 13 से भाग दो तो आपका क्या आजाएगा 13 धाया 13 36 क्या बच गया 8 तो पहले आप लखोगे बाग फल फिर लोगे 6 फल तो 10 सही 8 बटे 13 ये आपका अंसर आजाएगा यानि की C चलिए बचों ने बताया C तो आपका जो अंसर रहेगा C रहेगा तो आपने पहले कोशन में सीखा कि जो आपकी round bracket होती है square bracket होती है यानि bracketों को कैसे खतम करते हैं तो चलिए सभी बचों को समझ में आ गया होगा अभी तोर बढ़ेंगे अच्छे सही अंसर दे रहे हैं सभी बच्चे चलिए इस कोशन को करेंगे अब सभी बच्चे इमादारी से इधर ध्यान देना तभी आपको समझा पाएगा सभी बच्चे इधर ध्यान देना समझाएगा सबसे पहले किसका नमबर लगाएंगे सबसे पहले round bracket का उसके अंदर वाले को सोल आउट करो step wide कर लो जब आप सीख जाओगे फिर तो चाहे सीधा कर दो, पहले step wise करो, बाकियों को मत छेडो, इसको यही रहने दो, 1 सही 3 बटे 4, minus 3 सही 1 बटे 8, फिर divide है, curly bracket 6 minus, अब सबसे पहले इदर ध्यान दखना सभी बच्चे, इस round bracket वाले को soul out करेंगे, जिसको मैंने circle कर दिया, round bracket में क्य दे रखा है, 2 सही 3 बटे 4, और minus 11 बटे 12, इस mix fraction को तोड़ो, क्या जाएगा, 4 की 2 से करी, 8 और 3, 11 बटे 4, और यह आपका 11 बटे 12, LCM 12 आ गया, तो 4 3, 3 को करोगे, 33 minus 11, तो आपका क्या आ जाएगा, 22 बटे 12, काटके आप लिख सकते हो, 11 बटे 6, यह लो, अब यहाँ पर आ गया, 11 बटे 6 आ जाएगा, यह लो, अब आपकी round bracket खतम हो चुकी है, curly bracket और square bracket रह गई है, समझ में आ गया, सबसे पहला step मैंने क्या किया, कि round bracket को खतम करा, round bracket के अंदर जो दे रखा था, 2 सही 3 बटे 4, और minus 11 बटे 12, तो मैंने दवारा बता रहा हूँ, मिश्रित बिन करवाई थी अभी पीछे, इसको कैसे तोड़ोगे, मिश्रित बिन क्या बनेगी, improper, तो 4 को 2 से करा, 8 और 3 को जोड़ दिया, यानि 6 फल होता है, क्या, 11 बटे 4 और यह 11 बटे 12, 11 बटे 4 में से 11 बटे 12 माइनिस करना है, LCM आ गया 12, तो 4 को नीचे वाले denominator को इ 11 बचा, 22 बटे 12, अब 22 बटे 12 क्या हो जाएगा, 11 बटे 6, पहला काम खतम हो गया, अब चलिए, अब नंबर लगाओ, करली बरेक्त का, अब किसको हटाओगे, करली बरेक्त को, इधर सीखते चलना सभी बच्चे, अब नंबर लगाएंगे, करली बरेक्त का, बाकियों को मत से 11 बटे 6, माइनस कर दो, LCM क्या आ गया 6, 6 की 6 से 36 माइनस 11, तो यह आपका आ जाएगा 25 बटे 6, क्या आ गया यहां पर, 25 बटे 6, यह लो, पहले क्या खतम किया, पहले किया round bracket को खतम, फिर किसको खतम करा, करली bracket को खतम, और अब किसको करेंगे, scare bracket को खतम, अब किसका नंबर लगाएंगे, scare bracket का, अब सीखते जाना सभी बच्चे क्या होने वाला है, इधर द्यान देखना, इधर द्यान देना क्या होने वाला है, यहां से अब यह रही स्केर ब्रेक्ट के अंदर क्या दे रखा है इधर बाहर निकाल रहा हूं आपको सिखाने के लिए इधर द्यान देना सभी बच्चे इसको बाहर लेकर आ रहा हूं सिखाने के लिए क्या दे रखा है 3 सही 1 बटे 8 इसको भाग देना है 25 बटे 6 से अब इधर देखो पहले तो इसको खोलो 8 को 3 से करा 24 और एक ये तो आ गया 25 बटे 8 अब इधर देख लेना बेटा इधर ध्यान दे लेना ये मैं अब खतम करने जा रहा हूँ स्केर ब्रैक्ट को स्केर ब्रैक्ट खतम कैसे होगी इसके अंदर वाले को सोल आउट करूंगा अंदर वाले को देखो ये वाला तीन सही एक बटे आट और भाग में पच्ची बटे छे यहाँ पर एक अच्छी चीज सीखने को मिलेगी इधर द्यान देना पहले तो मैंने बनाना हो पीछे 2-4 दिन पहले ही बताया था कि भाग को आप मल्टीपलाई बनाना चाहते हो तो ये राइट हैंड वाले को पल्ट दिया करो पच्ची बटे छे क्या हो जाएगा छे बटे पच्ची हो जाएगा ये याद रख लेना ये वालारूल जब भी आपने डिवाइ को multiply बनाना हो तो यह जो right hand में होता है इसको पल्ट दिया करो था पच्ची बटे छे लिख दिया छे बटे पच्ची पच्ची से पच्ची कट गया आठ का आदा चार और छे का आदा तीन क्या मिला तीन बटे चार यह लो यहाँ पर मिल गया तीन बटे चार अब सारी ब्रैक्टे खतम हो गई अब इसको तोड़ो mix fraction को चार एकम चार और तीन यह साथ बटे चार इसमें से तीन बटे चार गटा दो एलसियम चार आगया उपर साथ माइनस तीन क्या आगया चार बटे चार कट के अंसर आपका एक आ जाएगा चलिए आपका अंसर एक अच्छा लगा सभी बच्चों ने ए बताया है तो इस तरह से आपने ये देखने में अजीब लगते हैं लेकिन बिलकुल असान अगर इसको order wise करोगे number wise करोगे step wise करोगे तो यह आपको बहुत इजी लगेंगे कोशन तो चलिए तो आपने क्या सीखा इस कोशन के अंदर ये वाला जो सवाल है आपको क्या सिखा के गया ये हमें सिखा के गया कि सबसे पहले round bracket को खतम करो उसके अंदर वाले को सोल कर दो खतम हो जाएगी फिर सिखाके गया करली बरेक्ट को खतम करो और फिर सिखाके गया स्केर बरेक्ट को खतम करो ये लो ये चीज़े हमें सिखाके गया और इसके साथ ही हमें सिखाके गया कि बिवाइड को चेंज करना हो मल्टीपलाई में तो कैसे करते हैं तो राइट हैंड में जो दे रखा है उसको पल्ट देना है, तो इस कोशन ने हमें ये चीज़ें सिखाई, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए कोशन को देखिए सभी बच्चे, बिल्कुल असान सा कोशन है, सभी बच्चे करेंगे मिलके, इधर द्यान देना, क्या है कोशन अभी बताया था, अभी देखिए बोर्ड मास का काम लेंगे, सबसे पहले दिया है कोशन मारक का साइन, इसको एक्स लिग लो, फिर दिया है का, सभी बच्चे बताएंगे का क्या होता है, का के की, क्या लगाओगे, मल्टीपल आई, बोर्ड मास में बताया था, फिर बीस परसेंट, कोई बच्चा बताएग तो नीचे सो लगाऊंगा, देखो, बीस परतिशत था, मैंने परतिशत को हटा दिया, तो जब भी परसेंटिज हटेगा, परतिशत को हटाएंगे, तो नीचे सो लगाएंगे, फिर आगया का, का के की तो क्या होता है, मल्टीपल आई, फिर दस परतिशत, फिर परतिशत को हटाएंगे, नीचे सो लगाएंगे, चलो पलस, फिर क्या है, पाँच है यार, फिर का आ गया, फिर मल्टीपलाई लगा दिया, फिर दो परसेंट आ गया, दो बटे सो लगा दिया फिर का आ गया फिर multiple लगा दिया फिर डाई परसेंट तो डाई बटे हैयार लिख दिया ये मत पूछना सर परसेंट को हटाने के लिए सो लगाते आपने हैयार कैसे लगा दिया मैंने एक point का भी लगा दिया उपर 2.5 को 25 लिख दिया और बराबर में 92.84 पैसे चलिए ये पहला श्टैप था जो मैंने खतम कर दिया चलिए अब इसको सोल आउट कर लो आपके पास X का माना जाएगा तो काटिये सभी बच्चे देखिये बीस पांचे सो कट गया पांच दूनी दस कट गया और दोर सो को काटा 50 तो इस वाले डिपार्टमेंट में तो हमें क्या मिला X बटे 50 मिला चलिए आगे बढ़ो पलस इधर काटो क्या-क्या मिलेगा ये तीन जीरो से ये तीन जीरो काट दी पच्ची और सो को काटा 24 जा 100 उसके बाद 2 तू जा 4 अब नी कटेगा उपर बचा 5 और नीचे बचा 2 और बराबर में 90 में पॉट 84 अभी देखो एजी करेंग़ इसा 9 तक पोंचना है टेंसन मतलो सबसे पहले क्या करो क्या मैं इस 5 बटे 2 को क्या मैं इस 5 बटे 2 को ड도 कि सकता हूं सब ही बच्चे बताएंगे क्या मैं इस 5 बटे 2 को धाई लिख सकता हूँ, तो मैंने क्या करा, ये 5 बटे 2, इधर तो X बटे 50 रखा, उधर 92.84 है, ये 5 बटे 2, जब मैं इसको right hand में लिया, माइनस का हो गया, उधर पलस है, तो धाई लिख दिया, 2.5, अब पहले तो आप इसको माइनस कर दो, यहां करेंगे, इधर दिमाख लगाना सभी बच्चे, इधर क्या बचा है, X बटे 50 बराबर, अब इसको माइनस करो, 92.84 में से 2.50 माइनस कर दो, क्या आया, 4 आया, 3 आया, ये आगया आपका 90.34, क्या आगया, 90.34, ये आया बराबर में, अब एक चीज और करूँगा, मैं इधर दिमाख लगाना, मैं इस 90.34 को, यहां से पॉइंट को हटाऊंगा, जब मैं पॉइंट हटाया, तो मैंने क्या लिखा, 9.34 बटे 100, अब ये मत पूछ लेना, कि सर जी, आपने 100 कैसे लेगा दिया, यहां, मैंने पॉइंट को हटा द दिया, 90.34 था, 90.34 था, पॉइंट को हटा के नीचे 100 लगा दिया, अब मैं और क्या करूँगा, नीचे से नीचे काट दिया, दो पर, ये लो, 50 और 100 को काट दिया, नीचे से नीचे, दो पर, और 90.34 को दो पर काटा, तो 45, 17, तो आपका जो अंसर है, वो B आ जाएगा, बेरी गुड बेटा, B अंसर आएगा, सुनीता देवी, बेरी गुड, यानी कि आपका इस कोशन का जो अंसर है, वो B आ जाएगा, तो बिल्कुल देखिए, अगर आपको रूल पता है, कौन सैप्ट पता है, काटना आता है, तो आप इस कोशनों को असानी से कर पाओगे, तो रूल के बीना नहीं होंगे, अब देखिए, कर रहे हैं, जिसको पता था, का, के, की, क्या होता है, परसेंट कैसे हटाते हैं, उसने तो कर दिया, तो चलिए, आगे बढ़ते हैं, देखिए इस कोशन को सभी बच्चे, करिए इस कोशन को सोल आउट करें सभी बच्चे, करके देखिए क्या आएगा, करें सभी बच्चे करेंगे, क्या कोशन दे रखा है, तीन मल्टिपलाई दस की पावर एन, बराबर में दे रखा है, तीन सो पंटालिस बटे तेइस इन्टू पाँच और मल्टिपलाई में 100, ये लो, ये कोशन है, और एन का मान बताना है, तो चलिए, कितनी असानी से इस कोशन को निकालेंगे, तो सभी बच्चे इधर ध्यान देना बेटा, सभी बच्चे इधर ध्यान दखेंगे, पहले तो मुझे ये बताओ, कि 23 को 5 से multiply करेंगे, तो आपका क्या आजाएगा, 105, क्या आजाएगा, 105 आएगा, या 15 आएगा, तो ये आपका 115, अब इधर देखो, पहला step मैंने क्या किया, ये 23 गुणा 5 लिख रखा था, इसको काट के, मैंने लिख दिया, 115, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर दिया था, 3 multiply 5, मैंने 23 को 5 से multiply कर दिया, और 15 लिख दिया, ये लो, 315 और 115 को काट दिया, 115 और 315 को, 3 पर कट गया, 115 तिये कितना होता है, 315, और देखो, और देखना मैं क्या करूंगा, इधर से 3 और इधर से 3 बराबर में उडा दिया, ये 3 इस 3 के साथ खतम कर दिया, इधर बचा 10 की पावर N, और इधर बचा सिर्फ हयार, ये लो, इतना असान कोशन आ गया, अब मैंने आपको सिखाया था, जो मेरी लगातार कलास लगा रहा है, उसको समझ में आ गया होगा, तो मैंने आपको बताया था, यहाँ पर N का मान निकालना है, और N कहाँ पर पड़ा है, N की जगा कहा है, पावर में, N आपका पड़ा है पावर में, और मैंने बताया था, जब जिसका मान निकालना हो, और वो पावर में दे रखा हो, तो आप बेस बराबर कर दो, अब यह करवाया था दो दिन पहले, अब बेस को इकवल करदो, बेस को बराबर करदो, इधर 10 की N, क्या मैं हियार को लिख सकता हूँ, 10 की 3, मैंने क्या करा, हियार को लिख दिया, 10 की 3, हियार के गुनन खंट कर दिये, तो 10 की 3 मीन, 10 को 3 बार लिखोगे, हयार ही होता है और 10 तीन बार लिखा, तो 10 की 3, तो अब अपना काम तो हो गया बेस से बेस कट गया, और N का जो मान है, जो वैल्यू है, वो हमारी 3 आ गई 3 बोले, तो अंसर हमारा C आ चुका है, तो चलिए, अच्छा लगा सभी बचों ने अंसर C बताया, तो इस तरह से रूल और प्रैक्टिस, मैथ मांगता है मैथ का फंडा है, कि उसको कॉनसैप्ट चाहिए, अगर आपके पास कॉनसैप्ट है और आपके पास कैलुकुलेशन है, कैलुकुलेशन कहते हैं, काटना, ठीक है तो आप इन कोशनों को असानी से कर पाओगे, पूरे मैथ को, चलिए, आगे बढ़ते हैं देखिए इस कोशन को सभी बचे, नजर मारेंगे इस कोशन साइड बताएंगे, बिलकुल असान सा कोशन आपके सामने है कीजिए बेटा इस कोशन को सभी बचे क्या है, आपको दे रखा है 289, इसका वर्गमूल निकालना है फिर इसको भाग देना है, यानि ऐसे लिख सकते हो 289 भाग अंडूरूट एक्स और बराबर में एक बटे पांच ऐसे लिख सकते हो आप, यानि की 289 का वर्गमूल निकालके उसको अंडूरूट एक्स से भाग देना है तो चलिए, तो सभी बचे मुझे बताएंगे कि 289 का वर्गमूल क्या होता है 289 का वर्गमूल क्या होता है ये सभी बचे बताएंगे तो चलिए, तो क्या जाएगा 17 क्या जाएगा 289 का वर्गमुल 17 289 का मैंने वर्गमुल खोला क्या मिला 17 और नीचे क्या है अंडूड एक्स और बराबर में एक बटे 5 अब सभी बच्चे सुना होगा क्रोस मल्टीपल आई आर पार गुना सभी जानते हैं आर पार गुना को अंडूड एक्स की एक से करी अंडूड एक्स आ गया और 17 की पांसे करी 85 आ गया ये तो अंडूड एक्स का भाई अंसर आया है हमें तो एक्स का चाहिए तो एक्स का अंसर कैसे आएगा ये लो अंडूड को खतम करूँगा एक नई चीज और सीखलो सबी बच्चे, जब आपको एक साइड से अंडूड खतम करना हो, तो दूसरी साइड बेटा स्केर कर देना, ये लो, अगर आपने एक साइड में अंडूड खतम करना हो, तो दूसरी साइड स्केर कर दो उसका, आपके पास X का मान आ जाएगा, अब देखो, अब बहुत सारे बच्चे महनत करेंगे, तो आपने देखो इधर देखिए, आपका last में हो, तो महनत नहीं करनी है, 85 का स्केर का मीनिंग, बच्चे बजा क्या करेंगे, 85 की 85 से गुणा करने लग जाएंगे, सारा time waste कर देंगे, तो आपने गुणा नहीं करनी है असान तरीका बताता हूँ इदर जान रखना जब भी लाश्ट में 5 आ जाए चाहे आ जाता 75 का स्केर 65 का स्केर चाहे आ जाता 55 का स्केर तो आपने क्या करना है 5 पीछे वाले 5 का स्केर करो लिख दो 25 8 अब क्या बचा 8 का अंसर आ जाएगा 22 पच्चिस तो आप डिरेक्ट कर सकते हो आपने मल्टीपलाई नहीं करना है दुवारा बता देता हूँ कई सोच रहे होंगे सर ये क्या कर दिया आपने दुवारा बताओ बता देता हूँ उदर जान रखना जब भी लाश्ट में जैसे आ गया 65 आ गया आपने 65 का स्केर खोलना है कैसे खोलोगे इदर देखो पहले तो 5 का स्केर लिख दो अंसर में 25 लिख दिया अब बताओ 6 के बाद क्या आता है 7 इनकी गुणा कर दो 6 साते 42 42 आ गया अब सीख गय होंगे अब और सिखा देता हूं मान लो एक और बता देता हूं जैसे करना होता 45 का स्केर तो 5 का स्केर क्या आ जाता 25 4 के बाद क्या आता 5 तो 4, 5 जा 20, 20, 25 अब समझ में आ गया होगा तो इसी के साती ये कोशन खतम हो जाता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं देखिएगा आगे बढ़ेंगे चलिए इस कोशन को करेंगे सभी बच्चे तो इस कोशन में हम नई चीज सीखेंगे इस कोशन के अंदर हम बिलकुल नई चीज सीखेंगे चलिए अभी तक हमने सीखा round bracket square bracket curly bracket ये चीज़े सीखी divide को multiply कैसे बनाते है percent प्रतिशत को कैसे हटाते है ये चीज़े सीखते आ रही है तो अब एक नई चीज add हो चुकी है देखिए इधर देखिए ये 3-2 के उपर line लगी हुई है जिसको bar कहते है तो अब यहाँ पर गलती होती है हर बच्चा गलती करता है लगब करते हैं तो जिसने सीखा नहीं नहीं सीखेगा वो गलती करके आएगा अगर paper में कोशन आ गया तो तो सभी बच्चे इधर ध्यान दखना गलती नहीं होगी भूल जाना गलती को की गलती होगी तो इधर देखो मैंने आपको क्या सिखाया सबसे पहले round bracket को खतम करेंगे ये रहा round bracket round bracket के अंदर मैंने circle कर दिया इसको खतम करेंगे बाकी तो लिख दो 2 लिख दिया minus लिख दिया curly bracket लिख दिया minus लिख दिया अब bracket के अंदर क्या है जिसको round किया 4 minus 3 minus 2 यह है चलिए इसको सोल आउट करेंगे सभी बचे इधर द्यान देना पहली बात बताने जा रहा हूं बेटा इधर देख लेना यह साइन जो होता है ना यह जो साइन माइनस का यह जितने बार पहले तो बार के नीचे वाले को सोल आउट करो यह साइन को नहीं छेड़ना यह बाहर माइनस का माइनस है प्लस है प्लस पड़ारे दो बार के नीचे वाले को सोल आउट कर दो बार हटा दो तीन में दो गए एक यह लो अब चार में एक गया, तीन, ये लो तीन आ गया, देखो कितना असान कोशन हुआ, तो बार हट गया, यानि की, राउंड ब्रैक्ट वाला सोल वो गया, राउंड ब्रैक्ट वाले को सोल आउट करके हमें क्या मिला, तीन मिला, अब इधर देखो, अब बारी किसकी है, बारी किसकी ह अब बारी है करली ब्रैक्ट की स्केर ब्रैक्ट तो ही नहीं करली ब्रैक्ट की बारी है कर दो तीन में तीन गए जीरो और दो में जीरो गए दो तो आपका इस कोश्चन का जो अंसर है वो दो आ जाएगा बी नहीं बेटा, दो आएगा तो इस कोशन का जो अंसर है आपका वो दो निकल जाएगा तो यही आपका अंसर रहेगा सी गए होंगे सभी बच्चे ठीक बेटा, एक कोशन मैं लिख रहा हूं करके दिखाएंगे सभी बच्चे कोशन दे रहा हूं, सभी बच्चे करेंगे तीन माइनस करली बरेक्ट पांच माइनस राउंड बरेक्ट साथ पलस पांच माइनस दो लो जी करके दिखाएंगे सभी बच्चे करिए सभी बच्चे इस कोशन को करके दिखाएंगे इस कोशन को सोल आउट करें सभी बच्चे जल्दी करके दिखाएंगे अंसर क्या आएगा कर्णा आएगा अंसर को लो जी बच्चे इस दिखाएंगे चलिए, अंसर आने शुरू हो गए हैं, आठ अंसर बता रहे हैं बच्ची, तो देखते हैं कि अंसर आठ आएगा या और आएगा, अंसर बता रहे हैं आठ, देखेंगे अभी चेक करते हैं, इसका अंसर क्या आएगा, कीजिए वही काम, सबसे पहले, आपने खतम करना है, राउंड ब्रैक्ट को, ये वाले डिपार्टमेंट को, यानि कि 7 पलस 5 माइनस 2 के उपर बार, तो सबसे पहले क्या करो, बार में क्या आगया, 3, तो 7 और 3 कितना हो गया, 10, तो यहाँ पर हमें मिला 10, तो यहाँ से पहली ब्रैक्ट खतम हो ही हमारी चलिए अब देखिए Molly Breaks को खत्म करो तो क्या जाएगा प्लस माइनस है 5 प्लस का है और 10 माइनस का है तो जब ै- तो जो जो बड़ा उता ुसका sign 10 में 5 गए 5 अब इदर गलती इदर देखना यही गलती करोगे अब 10 में 5 गए अंदर वाले को solo करो देखो 10 में 5 गए minus का 5 आ गया तो अब देखिए minus minus क्या हो जाएगा plus तो 5 यानि answer आ जाएगा आपका 8 नो नहीं आएगा बेटा 8 answer आएगा तो लगबग बच्चों का answer 8 है तो इस question का जो answer है वो 8 ही रहेगा तो चलिए इस question को करके दिखाएं सभी बच्चे इस question को soul out करें सभी बच्चे बैठके अभी करवाया है इस question को soul out करेंगे और सभी बच्चे मुझे comment में बताएंगे answer क्या आएगा सभी बच्चे comment में बताएंगे कि इसका answer क्या रहेगा सभी बच्चे बताएंगे comment करके कि इसका answer क्या रहेगा स्भी बताएंगे इसका रहेगाइ़ और स्भी बच्चे इसका रहेगा बताएंगे झाल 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 झाल